हेलो एंड welcome back दोस्तों, आज है 14 अगस्त। तो सबसे पहले मैं आपको अपना व्यू बता देता हूँ कि आज मैं कौन से साइड का यहाँ पे ट्रेड सोच रहा हूँ और कौन सा साइड का मैं ट्रेड लूँगा और उसके पीछे का क्या लॉजिक रहेगा। तो अभी देखिए लॉजिक बहुत ही सिंपल है। मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर जब इतने दिनों के बाद अगर यहाँ पे आके सपोर्ट पे इस तरीके से इनवाइट कर रहा है तो किसी भी, भी समय इस तरीके से मार्केट नीचे जा सकता है। लेकिन मैं कहाँ पे ट्रेड लूँगा वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो व्यू सिंपल है, व्यू मेरा इधर है डाउन साइड का, सेल साइड का यहाँ पे व्यू है। अब एग्जैक्ट मैं ट्रेड कहाँ पे लूँगा वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो इसको थोड़ा सा मैं फाइव मिनट में लेके आता हूँ। तो ये फाइव मिनट का चार्ट है। तो अभी देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे इनवाइट कर रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पे रेजिस्टेंस है, सॉरी ये ट्रेंड लाइन है इस तरीके से। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। अब एग्जैक्ट अगर इस तरीके से ऊपर आता है और इस जोन के आसपास अगर आता है तो फिर इस तरीके से बहुत अच्छा नीचे जा सकता है। ये अपना मेरा प्लान है। अब प्लान बन चुका है। अब अगर मार्केट यहाँ पे आता है तो सिंपल एग्जीक्यूट करना है और हो सकता है यहाँ पे आते इस तरीके से नीचे चला जाए। क्यों चला जाए? क्योंकि इनफ इसको जो स्टॉप लॉस है वो क्रिएट हो चुका है, क्योंकि इतना देर यहाँ पर टाइम पास किया तो लोग यहाँ पे लोग बाय कर चुके हैं, तो इस तरीके से जाते भी जो है सीधा नीचे आ सकता है। ये सिंपल सा अपना प्लान है। तो अपना जो ट्रेड एग्जीक्यूट होगा वो इसके आसपास यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, सिंपल है। उसके बाद बात करते हैं एक और क्या हो सकता है। मान लीजिए यहीं पे मार्केट ऊपर नहीं जाता, इस तरीके से स्ट्रगल करते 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 इस तरीके से यहीं पे मार्केट नीचे आ जाता है। तो अगर यहीं से नीचे आता है तो सिंपल सा अपना जो, जो ट्रेड होगा वो बाय साइड होगा, बुलिश हो जाएगा। क्योंकि यहाँ से अगर इस तरीके से मार्केट जाता है, इसी पे फिर से अगर इनवाइट करता है तो फिर इस तरीके से मार्केट जो है ऊपर जा सकता है बहुत अच्छा से। रिटेस्ट करता है या फिर स्विंग को लो करता है, मतलब इसके एरिया पे आएगा तो यहाँ पे लिक्विडिटी ग्रैब हो सकता है यहाँ के आसपास। ठीक है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे अगर दिखाऊं तो ये देखिए पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में हम यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, अब सपोर्ट ब्रेक, लगता है यही वाला होगा शायद लिक्विडिटी ग्रैब वाला। ठीक है, तो अभी ये आ रहा है, इसको आने देते हैं अच्छे से। अगर रीटेस्ट वगैरह करता है तो और भी अच्छे से ऊपर जा सकता है। रीटेस्ट वगैरह नहीं करता है, मान लीजिए यहाँ से इस तरीके से नीचे आके इस तरीके से रह गया तो फिर अपना जो है कोई भी ट्रेड नहीं होगा। तो मेनली कैसे फॉलो करना है?
अपना व्यू सबसे पहले क्लियर करना है कि अब उस साइड मार्केट जाएगा तो क्यों जाएगा, उसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बता दिया। सपोर्ट सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे मैक्सिमम लोग आने के बाद मार्केट नीचे जा सकता है, ये था। और अगर यहीं से नीचे आया तो यहाँ पे लिक्विडिटी ग्रैब हो सकता है, ये सिंपल सा यहाँ पे रीजन है, ठीक है। तो इस रीजन के साथ इस ट्रेड को हम लोग देखते हैं और आज एक्सपायरी है, ठीक है। तो हो सकता है टाइम पास करे, सेकेंड हाफ में जाए, क्योंकि एक्सपायरी में लोग बहुत ज़्यादा ओवर एक्साइटेड होते हैं, तो उन सबको जब तक मार्केट निकालेगा नहीं तब तक जो है अच्छा मूव नहीं करता है, जनरली तो यही होता है। तो अभी वेट करेंगे, बाकी मैंने आपको सारी चीज़ें कर यहाँ पे शेयर कर दिया है, ठीक है। अगर इस तरीके से आता है, फ्लिक भी करता है, तो भी इस जोन में एटलीस्ट कोई भी हमको बाय या फिर सेल का ऑर्डर जो है ट्रिगर करना ही नहीं है। मैं मोस्टली ऐसे ही जगह पे मैं पहले बाय और सेल किया करता था, जिससे मुझे काफ़ी स्टॉप लॉसेस लेने पड़े थे। तो अब मैं वो गलती नहीं करूँगा। अगर यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी पैटर्न्स भी दिखे तो मैं नहीं लूँ, नहीं लूँगा, ठीक है। अगर इसके ऊपर आता है, इस तरीके से होता है, तो डेफिनेटली जा सकता है। इसके ऊपर आने के बाद ही यहाँ पे कुछ प्लान मैं कर सकता हूँ। या फिर अगर इस तरीके से नीचे आता है, ठीक है, फाइनली, और फिर इस तरीके से रीटेस्ट वगैरह करता है, तो फिर हम यहाँ पे प्लान एक्टिवेट होगा और फिर ट्रेड लेंगे तो लाइव आपको दिखा देंगे। तो दोस्तों अभी हो चुका है मार्केट बंद और अभी आप देख सकते हैं मैंने आज कोई भी ट्रेड नहीं किया है। मैं लगभग दो बजे बंद कर दिया था सिस्टम को। क्यों बंद कर दिया था वो भी बताऊंगा। और जैसा कि पहले ही ऑलरेडी हमने प्लान बना के रखा हुआ था कि ऐसा होगा तो ऐसा लेंगे, तो ऐसा कुछ भी आज मार्केट में नहीं हुआ, इसीलिए आप कोई भी पोजीशंस यहाँ पे आप नहीं देखेंगे, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे रिफ्रेश करके भी दिखा सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे होम पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिए होम पोजीशंस पे क्लिक करता हूँ तो कोई भी यहाँ पे पोजीशंस नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी आज हमने पोजीशंस नहीं बनाया। अब मैंने क्यों नहीं बनाया वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो जैसा कि हमने यहाँ पे प्लान बनाया था आज के लिए, वैसा कुछ भी मार्केट में आज नहीं हुआ। जैसा कि हमने यहाँ पे आपको बताया था कि अगर मार्केट इस तरीके से अगर यहाँ पे आता है इसके आसपास, तो बहुत अच्छे से इस तरीके से नीचे जा सकता है, लेकिन मार्केट यहीं पे पूरा दिन आज साइडवेज हो गया। और मैंने ये भी बताया था कि अगर इस जोन पे साइडवेज रहता है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो कोई भी एंट्री ना तो बाय करूँगा ना ही सेल करूँगा। क्यों? क्योंकि जनरली क्या होता है कि मार्केट को जब भी ट्रैप करना होता है तो या तो वो डायरेक्टली इस तरीके से नीचे आके ऊपर ट्रैप कर देता है, या फिर इस तरीके से ऊपर जाके नीचे ट्रैप कर देता है। बट ऐसे एरिया में क्या होगा कि लोग जहाँ पे बायर्स भी हैं सेलर्स भी हैं, तो लोग यहाँ पे buy sell buy sell buy sell ऐसे करते रहेंगे। और जो ऑपरेटर्स हैं।
ऑपरेटर्स को तो पैसा यहाँ पे मिलेगा ही मिलेगा, क्यों? क्योंकि उनको टाइम डीके का बेनिफिट है। जो सेलर्स हैं उनको तो वैसे भी प्रॉफिट मिल गया होगा, बट जो बायर्स है वो कमा नहीं पाएंगे। और बायर्स ज़्यादातर जो एक्सपायरी में ओवर एक्साइटमेंट होते हैं, ठीक है, कि आज तो एक्सपायरी है, आज तो इतने पॉइंट का मूव आ सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। तो इस तरह का पहले मैं भी यहाँ पर सोचा करता था, बट अभी इस तरह का माइंडसेट मेरा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये सारे माइंडसेट जो है यहाँ पे मेरा ख़त्म हो चुका है कि अभी मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, बहुत नीचे जाएगा, ये कर लेता हूँ, ऐसे हो जाएगा। तो अब मैं इस तरह का नहीं सोचता, और वो चीज़ मैंने क्लियरली ये होने से पहले ही आपको बता दिया था, तो वो वीडियो पहले आपने देख लिया होगा। तो सिंपल इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिल रहा है भाई, प्लान बनाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। प्लान के अकॉर्डिंग बिहेव करता है तो सिंपल ट्रेड लेना है, ठीक है। प्लान के अकॉर्डिंग बिहेव नहीं करता है तो आपको ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से आता, ऐसे होता तो डेफिनेटली नीचे जाता और फिर यहाँ पे एक ट्रेड आराम से बनता, ठीक है। अगर यहाँ पे इस तरीके से भी होता इस जोन के आसपास तो भी मैं यहाँ पे देखता, बट वैसा कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। इस एरिया ये जो है ये पूरा यहाँ पे जो है रिटेलर्स का एरिया है, जहाँ पे रिटेलर्स के एरिया होता है वहाँ पे मूव मार्केट अक्सर नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स भी है, बायर्स भी है। अधिकतर तो बायर्स ही होंगे। क्यों बायर्स होंगे? क्योंकि आप प्रीवियस देखेंगे तो आपको यहाँ पे यहाँ पे क्या दिख रहा है, यही लॉजिक के साथ हमने आपको सुबह ही बोला था कि यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे सपोर्ट है। अब इस तरह से आके यहाँ पे सपोर्ट पे जाने के जैसा बता रहा है, लेकिन जा नहीं रहा है। सबको यहाँ पे बाय करवा के बाय करवा के मार्केट यहीं पे रह गया, ठीक है। तो यहाँ पे सबको बाय करवाने के बाद इस तरीके से निकलता, तो जो लोग भी यहाँ पे वेट कर रहे थे बाय करने के लिए वो लोग भी फाइनल यहाँ पे एंटर करने के बाद मार्केट इस तरीके से ट्रैप करता है उन लोगों को। बट यहाँ पे ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, तो फिर अपना जो है एंट्री होगा ही नहीं ऑब्वियसली। यहाँ पे अगर जो बायर है अगर बाय किया होगा तो उनको आज के लिए तो कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा, मिला होगा। बाकी जो स्कैल्पिंग है, वन मिनट में स्कैल्पिंग करते हैं तो उनके लिए तो रोज ही मार्केट होता है, वो दस पंद्रह बीस पॉइंट तो कभी भी कहीं पे भी लोग कैप्चर कर सकते हैं। बट जो प्रॉपर डायरेक्शनल करते हैं उनके लिए आज यहाँ पे कोई भी जो है यहाँ पे एंट्री का प्लान नहीं बनता है। सिंपल यहाँ पे जो लोग सपोर्ट पे बाय किए होंगे वो भी आज ट्रैप हो गए होंगे। जो ट्रैप trading के लिए वेट कर रहे होंगे उनको भी आज एंट्री नहीं मिला। बस ट्रैप trading वाला एक बेनिफिट ये है कि यहाँ पे मुझे अननेसेसरी, मैं अनएक्सपेक्टेड यहाँ पे बाय मैंने नहीं किया, ठीक है। जो भी यहाँ पे आता प्लान था बट यहाँ पे आया नहीं, तो मैं ये कभी नहीं सोचूंगा कि यहीं से चला जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, क्योंकि ऐसे दिन में ना मार्केट जाता नहीं है जनरली, तो यही होता है। तो एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं काम आता है, ये अभी मुझे खुद पता चल रहा है जब यहाँ पे एक्सपीरियंस होने के बाद कि मार्केट किस तरह का बिहेव करता है, कैसे बिहेव करता है। नहीं तो पहले क्या होता था, जनरली जब भी मैं ऐसे देखता था कि कंसोलिडेशन और यहीं पे बाय कर लेता था, ठीक है। बाय करने के बाद फिर एसएल हिट होता था।
तो ये होता है, ठीक है। तो एक्सपीरियंस था कहीं ना कहीं, ठीक है, इस कि यहाँ से मार्केट डायरेक्टली नीचे जाने वाला नहीं है, पहले ऊपर जाएगा तभी नीचे जाएगा, ठीक है। तो सिंपल था दोस्तों। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, आपके मन में कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।